WhatsApp, Meta, पूर्व में Facebook के स्वामित्व वाला सर्वव्यापी मैसेजिंग एप दुनिया भर में संचार के लिए एक आवश्यक उपकरन बन गया है टेक्स्टिंग और कॉलिंग से परे WhatsApp अब धुगतान प्लेट फॉर्म को शामिल करने के लिए अपनी सेवाओं का विस्तार कर रहा है WhatsApp ने हमारे संचार करने के तरीके को बदल दिया है और UPI Unified Payments Interface के माध्यम से WhatsApp भुगतान का एकिकरन भारक में उप्योग करताओं को एप के भीतर सीधे पैसे भेजने और प्राप्त करने का एक सहच तरीका प्रदान करता है उप्योग करताओं को खाता निलंबन, व्यावसायक सेवाएं, WhatsApp, UPI, भुगतान, लेंदेन, विफलता, देरी या अंधिकरित, लेंदेन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है तकनीकी गड़बडिया, जैसे एप क्रैश, अवरुद्ध खाते या कनेक्टिविटी समस्याएं उप्योग करता अनुभव को भी प्रभावित कर सकती है आलाकि किसी भी सेवा की तरह तकनीकी समस्याएं, गुगतान समस्याएं या खातासंबंधी चिंताएं उत्पन हो सकती है वाटसेप सेवाओं के बारे में सहायता और शिकायत दर्स करने के लिए यहाँ जाएं तर एक कस्टमर केयर वाटसेप को शिकायत करें वाटसेप और वाटसेप बिजनेस की सेवा नीती के अनुसार आप उपलब्ध ग्राहक सेवा नंबर, इमेल या ओनलाइन शिकायत फॉर्म के माध्यम से वाटसेप समर्थन से शिकायत कर सकते हैं सहायता सेवाए ग्राहकों उप्योग करताओं, व्यवसायों, यूपी आए भुगतान, भारत और उद्यम समाधानों के लिए उपलब्ध हैं आप संबंधित विभाग में अपनी शिकायत दर्स कराने के लिए इन संचार विधियों का उप्योग कर सकते हैं एक WhatsApp सपोर्ट WhatsApp एप सेवाओं से संबंधित किसी भी समस्या के लिए आप संपर्क कर सकते हैं एप में सहायता, WhatsApp सेटिंग्स सहायता हमसे संपर्क करें पर जाएं अपनी समस्या का विस्तार से वर्णन करें और यदी प्रासंगिक हो तो स्क्रीनशॉट संलगन करें आप किसी भी तक्नीकी या विशिष्ट समस्या के त्वरित समाधान के लिए WhatsApp के FAQs और सहायता के इंदर प्रिष्ठों में उपलग्द संसाधनों से भी सहायता प्राप्त कर सकते हैं दो WhatsApp बिजनिस सपोर्ट यदि आप WhatsApp बिजनिस एब का उपयोग कर रहे हैं और किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं तो यहां बिजनिस सहायता से संपर्ग करें अप में सहायता WhatsApp बिजनिस एब खोलें सेटिंग सहायता हमसे संपर्ग करें पर निविगेट करें इमेल smb-web-8support.whatsapp.com चैट WhatsApp बिजनिस एब के माध्यम से WhatsApp बिजनिस एंटरप्राइस सल्यूशन से संबंधित किसी भी विवाद के लिए आप WhatsApp पोर्टल के संपर्ग प्रिष्ट से शिकायत फॉर्म इमेल या सब्मिट कर सकते हैं यदि आपको WhatsApp एक्सेसिबिलिटी और सहायक तक्नीकी सेवाओं के संबंध में सहायता की आवश्शक्ता है तो प्रासंगित जानकारी के साथ आपके पास WhatsApp की UPI भुगतान सेवाओं के संबंध में कोई विवाद है जैसे भुगतान विफलता कोई लेंदे नहीं अवरुद्ध UPI या अन्यमुद्दे तो इन संपर्क विवर्णों का उप्योग करके अपनी शिकायत दर्ज करें आप में सहायता WhatsApp सेटिंग्स भुगतान सहायता पर जाएं आप जिस समस्या का सामना कर रहे हैं उसे चुने और निर्देशों का पालन करें WhatsApp Help Line No.18002128552 WhatsApp पर ओनलाइन शिकायत करें आप के भुगतान अनुभाग में सहायता से ध्यान दे WhatsApp के माध्यम से किसी भी वित्तिय धोखाधरी या ओनलाइन घोटाले के लिए राश्ट्रिय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल के माध्यम से साइबर पुलीस को अपनी शिकायत ओनलाइन दर्ज करें या तुरंट 19-30 डायल करें यदि UPI भुगतान समस्या का समाधान नहीं होता है तो आपको अपने संबंधित बैंक और WhatsApp के संबंधित भुगतान भागिदार बैंक में शिकायत दर्स करनी चाहिए वर्तमान में भुगतान सेवा प्रदाता, PASP, HDFC बैंक, AXIS बैंक, ICICI बैंक और SBI हैं जहां आप WhatsApp, UPI के साथ किसी भी भुगतान भिवाद के संबंध में सहायता प्राप्त कर सकते हैं अपनी लिखित शिकायत या ओनलाइन फॉर्म में आपको यह प्रदान करना चाहिए खाता जानकारी, WhatsApp, फोन नंबर, संबध, इमेल, यदि लागू हो समस्या का सपष्ट विवर्ण, मुद्दे को तथ्यात्मक रूप से समझाएं, तारीखें, समयादी स्क्रीन्शॉट गडबडियों को प्रदर्शित करने के लिए ये अमूल्य हो सकते हैं लेंदेन आइडी किसी भी भुगतान संबंधी विवाद के लिए इन्हें शामिल करें अन्य खाता निलंबन, अवरोधन या किसी भी प्रकार की धोखाधरी घोटाले, यदी कोई हो से संबंधित समस्या का वर्णन करें फिर भी WhatsApp सपोर्ट द्वारा समाधान नहीं किया गया आप कम्पनी द्वारा नियुक्त शिकायत अधिकारी को शिकायत भेज सकते हैं स्तर दो शिकायत अधिकारी वाटसेप आईटी नियम 2000 के अनुसार वाटसेप ने वाटसेप सेवाओं, गोपनियता चिंताओं और नियामक नियमों से संबंधित किसी भी विवाद के निवारण के लिए भारत में एक शिकायत अधिकारी नियुक्त किया है इसलिए अपने अनसुल्जे मुद्दों या गंभीर शिकायतों के लिए वाटसेप के भारत के शिकायत अधिकारी से संपर्क करें शिकायत अधिकारी का संपर्क विवर्ण शिकायत प्रपत्र सब्मिट करने के लिए क्लिक करें मुख्यालय का प्ता वाटसेप इंक डॉट एक हजार शिकायत अधिकारी यूनिट बी आठ और बी दस कार्यकारी केंद्र स्थर अठारा डी एलेफ साइबर सिटी बिल्दिंग नंबर पांच तौवर ए चरण थ्री गुडगाव एक दो दो शूने शूने दो मुख्यालय का पता वाटसेप इंक डॉट एक हजार चैसाओ एक विलो रोड मेंलो पार्क कैलिफोर्निया चौरानवे हजार पचीज संयुक्त राज्य अमेरिका लेकिन असंतोष के कारण के साथ पहले दर्स की गई शिकायतों का संदर्भ तिकट आईडी शामिल करना न भूले कानून प्रवर्तन एजनसिया एक वैधानिक सरकार या कानूनी निकाय के रूप में किसी कानूनी नोटिस भेजने या किसी विशिष्ट मामले के लिए किसी भी जानकारी का अनुरोध करने के लिए सीधे अधिकारी से संपर्क कर सकती है कानूनी नोटिस के लिए उपर बताए गए समान डाख पते का उप्योग करें आधिकारिक नोटिस भेजने से पहले कानूनी सलाह लेना अत्यधिक उचित है WhatsApp पर कानूनी नोटिस इलेक्ट्रोनिक रूप से भेजे जा सकते हैं जिसे भारतिय अदालतों द्वारा एक वैद सेवा के रूप में मान्यता दी गई है सुप्रीन कोर्ट ने इमेल और WhatsApp जैसी मैसेजिंग सेवाओं के जरिए नोटिस भेजने की इजाज़त दे दी है स्तर तीन अपीलिय प्राधिकारी यदि संचार के सभी उपलब्ध तरीके आपके विवादित मामले को आपकी अपेक्षाओं के अनुरूप हल नहीं कर पाते हैं या भाटसेप अधिकारियों द्वारा नजरंदाज कर दिया जाता है तो आप वाटसेप के खिलाफ और भारत में इन सेवाओं की देख रेख करने वाले संबंधित नियामक या अपीलिय अधिकारियों के खिलाफ शिकायत दर्श कर सकते हैं नाशनल पेमेंट्स कॉर्पोरेशन आफ इंडिया NPCI आप वाटसेप के साथ UPI भुगतान विवादों के संबंध में NPCI को आउनलाइन शिकायत दर्श कर सकते हैं भारतिय रिजर्ट बैंक आरबी आई यदि भुगतान के संबंध में आपकी शिकायतों का समाधान 30 दिनों के भीतर नहीं होता है तो वित्तिय सेवाओं के लिए RBI के बैंकिंग लोगपाल को शिकायत दर्श करें उपभोकता आयोग, व्यवसाय, उत्पादों या उपभोकता अधिकारों के उलंगन से संबंधित किसी भी विवाद के लिए आप ईदाखिल के माध्यम से जिला राज्य या राष्ट्रिय उपभोकता विवाद निवारण आयोग, NCDRC से अपील कर सकते हैं और किसी भी मौदरिक नुकसान या राहत के लिए मुआवजे की मांग कर सकते हैं उपभोकता विवाद गोपनियता नीती या भारत में वाटसेप के व्यावसायक संचालन से संबंधित विवादों के संबंध में किसी भी शिकायत के लिए आप केंद्र सरकार के PG Portals, Grounds के माध्यम से Electronics और सूचना प्रोध्योगी की मंत्राले, MAI-TY में शिकायत दर्स कर सक महत्वपूर्ण सला आप का उप्योग कर सकते हैं कंप्लेंट हब पर आप आसानी से संबंधित नियामक अधिकारियों से संपर्क कर सकते हैं दुए आई एसिस्टेंट आपको शिकायतों और कानूनी नोटिसों के लिए ड्राफ्ट लिखने में मदद करेगा आप शोध भी कर सकते हैं सारवजनिक सेवाओं और प्रक्रियाओं को खोज सकते हैं और कानूनी नियमों और कानूनों को आसान प्रारूप में समझ सकते हैं या कोई अन्यरचनात्मक कार्य कर सकते हैं आप Complaint Hub एप को प्ले स्टोर से डाउनलोड या इंस्टॉल कर सकते हैं। हम आशा करते हैं कि WhatsApp से संबंधित आपकी समस्याएं आपकी अपेक्षाओं के अनुरूप हल हो जाएंगी।